आपका स्वागत है एक नई रेश्पी में आज मैं आप लोगों को एक ऐसी रेश्पी के बारे में बताने जा रहा हूं जिसका नाम है राज कचोडी या शटपटी डिस्क सिर्फ राजा माराजा ही इसी इसका आनम लेते थे तो आप भी ले सकते हैं और आसानी के साथ धर में बना सकते हैं तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बनाना शुरू करते हैं राज कचोडी जैसा नाम वैसा ही इसका टेस्ट खाने में उतना ही लाजवाब हम राज कचोडी बनाने की सटिक और इजी रेश्पी दिखाएंगे आपको तो बिना देरी किये चलिए शुरू करते हैं बनाना राज कचोडी आप इसे घर पे आसानी के साथ बना सकते हैं बस थोड़े से हमें कुछ समान की जरूत है मैदा सूजी सोडा सबको मैने यहां नॉर्मल पाने में थोड़ा सा हल्दी डालके आठे की तरह इसको गूथ लेना है यसे हम घरों में आठा लगाते इसकी अच्छे से आ जाएगी तो आपको 15 मिट के लिए इसे ही रख देना है फिर इसकी हम स्टफिंग त्यार करेंगे जो इसके अंदर स्टफ करेंगे वह उसमें हम बेशन लेंगे रेट चिली पावडर थोड़ा साइस में डालेंगे नमाग थोड़ा बेकिंग सोड़ा फिर इसको भी अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे जैसे हम घर में आलू का मिक्चर तयार करते पराठे के लिए वैसे ही ध्यान रखके इसको गीला नहीं करना है आपको एक थोड़ा साइसा डो तयार करना है इसको इस्टफिंग के लिए तो इसको भी हम साथ में करके सब्सक्राइब आपको प्रोडी लेने हैं जितना आपको सभगे से रख दे के नहीं तो यह फिर फिर एगा और अच्छे से फूलेगी नहीं बनेement तो जैसा मैं आपको वीडियो प्रोसेस दिखा रहा हूँ, ऐसे ही आपको स्टफ कर लेना है, स्टफ करने के बाद इसको बंद करके और इसको फिर कपड़े से ढख के रख देना है, यहाँ पे तो मैंने जल्दी जल्दी थोड़ा बनाया है और फटा फट बना दूगा, वट आप एक एक तोड़े और एक एक करके ही घर पे बनाएं, बहुत ही अच्छी रेश्पी है, यह मेरा वीडियो पहले भी मैंने यूटूब पे बहुत पहले भी डाल चुका हूँ, तो आप चाहिए तो वो वीडियो भी देख सकते हैं, और यह वीडियो काफी लोगों ने मे इस प्राउट हो गया, ब्लैक चना हो गया, और पापड़ भी डाल सकते हैं, तो यहां मसाले जो हैं, यहां मसाले देखिए, मैंने चाट मसाले यह है, थोड़ा सा रेट चिली पाउडर और मेरा पे जीरा रोष्ट करके लिए, तो यहां आप भी जीरा रोष्ट करके लेना पाउडर में उतना टेस्ट नहीं आपाता है, उससे क्या होता है, कि रोष्ट करने बाद जो उसका टेस्ट है, वो बहुत अच्छा आता है, तो दिखिए, यहां पे रिफाइन डॉयल में पोड़ी बनके डाल दी है, अब यह आराम से इसको हम इसके उपर जो टेल ऐसे ऐस करके डाले, ताकि यह भटूरी की तरह ऐसा फूल जाता है, फिसके बाद जैसे हलका सा कलाराया है, उसको आपको पलड़ देने, यह देखिए, एकदम करंची और गोल पूरी एकदम बनके त्यार होगी, और ऐसा कलारायत भी निकाल देजिए, अब जो श्टफिंग है, यह दही है, इसे मीठी दही, आप मीठा करने के लिए सुगर चाहिए, तो आप गुड़ भी एट कर सकते हैं, यहाँ पर मीठी चट्नी है, मैंने मिन्ट चट्नी लिए है, और मीठी चट्नी में है, मैंने आप इमली चट्नी लिए, तो आप भी इमली चट्नी ले सकते हैं, ऐसे इसको अच्छे से इसको फिल कर दिना और जो दही है इसको नहला दो बिल्कुल दही चारो तरफ से अच्छी से कोडिंग होने चाहिए यह अच्छी से कोडिंग फिर इसमें जीरा पाउडर है चिली पाउडर धनिया पाउडर जो भी आपके पास है वह आप डाल के इसा आप चैटनी डाल और बच्चों को भी खिला सकते हैं, बुड़ों को भी खिला सकते हैं, कोई रिष्टेदार, कोई घर में महमान आगया उसको भी आप परोज सकते हैं बहुत ही जल्दी बनती है रेश्पी और आप इसको परजेंट करने बाद आप देखेंगे आपको एक अलग ही हैसास होगा लोग आप क्यों एंगे वहाँ है क्या बढ़ी हाँ चीज है तो अब एब बाद घर पे जरूर टार इसको ट्राइ करें और इसे जरूर बनाएं धन्यवाद मुझे आसा आए कि आपको वीडियो या रेश्पी पसंद आई होगी अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और जल्दी आने वाले वीडियो का आनंद लें फिर मिलते हैं एक नई रेश्पी में एक नई वीडि वीडियो के सा तब तक कि वीडियो याई से लाई